लोकसभा चुनाव को लेकर यूपी में BJP ने क्या रणनीति बनाई है? 2019 चुनाव जीतने वाली BJP की गांव-गांव, पांव-पांव रणनीति क्या है? साल 2014 के लोकसभा चुनाव में BJP ने uttar Pradesh में शानदार जीत हासिल की थी। पार्टी ने अपने सहयोगियों के साथ मिलकर सूबे की 73 सीटों पर कब्जा किया था। BJP प्रदेश में एक बार फिर वही जीत दोहराने की जुगत में है। इसके लिए पार्टी ने खास रणनीति बनाई है। दरअसल अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव के लिए BJP ने यूपी के ग्रामीण इलाकों पर खासा जोर देने का फैसला किया है। BJP ने इस अभियान के लिए पहले हम गांव-गांव चले, अब पांव-पांव चलेंगे का नारा दिया है। इस padyatra के दौरान BJP कार्यकर्ता और नेता घर-घर जाकर लोगों से सीधा संपर्क करेंगे। इतना ही नहीं, खबर तो यहाँ तक है कि BJP अपनी इस रणनीति को झारखंड और बिहार जैसे राज्यों में भी आगे बढ़ाने की योजना तैयार कर रही है। यूपी सरकार में मंत्री और BJP नेता श्रीकांत शर्मा ने कहा कि uttar Pradesh में गांव-गांव, पांव-पांव padyatra 1 से 15 दिसंबर तक आयोजित होगी। ये महात्मा गांधी की 150वीं जयंती के अवसर पर आयोजित की जा रही है, जिसमें पार्टी कार्यकर्ता घर-घर जाकर केंद्र की मोदी सरकार और राज्य की योगी सरकार की जन कल्याण योजनाओं के लाभार्थियों से संवाद करेंगे। BJP के नेता के मुताबिक हर विधानसभा में 150 कार्यकर्ता चिन्हित किए गए हैं। उनकी 6-6 टोलियां बनेंगी। हर टोली में 25 कार्यकर्ता होंगे और ये कार्यकर्ता हर गांव के प्रत्येक बूथ पर जाएंगे। इतना ही नहीं, इस अभियान में सरकार के मंत्री, विधायक और कार्यकर्ता हिस्सा लेंगे। padyatra के दौरान केंद्र और प्रदेश सरकार की जनहित की अलग-अलग योजनाओं के बारे में जनता से चर्चा करेंगे। साथ ही नरेंद्र मोदी को फिर से प्रधानमंत्री बनाने और BJP को पहले से ज्यादा बड़ी जीत दिलाने की अपील भी करेंगे। India news viral की रिपोर्ट।